आज बेशरम की तरह बेशरम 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 की तरह फिर से मन की बात में मोदी जी कह रहें कि समुचा बिस ने घुठने टेक दिये क्रोना वाइरस को लेके लिकिन भारत डटा है भारत डटा है बड़ा हसी आया इस उसको सुनके अरे मोदी जी भारत डटा नहीं भारत जुका है और भारत को जुकाने का काम आपने किया है आपने भारत के नागरिकों को मारने का काम आपने किया है गरीम मजदूरों को मारने का काम आपने किया है हमारे देश के नागरिक रोड पे पैदल चल चल के पैर में मोटे मोटे छाले उनके चमरियां निकल गई इसका स्रे आपको जाता है आपको जेपी नड्डा सहाब भारतिये जंता पाटी के राष्टिये अध्यक्ष क्या घोसना पत्र लेके आए हैं आज मीडिया के बीच में बेश्चरम की तरह ऐसा कौन सा तीर मार दिया है भाई? कौन सा देश का काम काज चल रहा है जो आप घोसना पत्र लेके आज बेश्चरम की तरह बैठ गए मीडिया के बीच में ऐसा कौन सा जंग जीत लिया है भारतिये जनता पाटी ने जरा बताएंगे? क्या गरीम मजदूरों को मार के ये जंग जीत लिया है? गरीम मजदूरों को बेरोजगार बना के जंग जीत लिया है? देश की अर्थ बिवस्था चौपट करके जंग जीत लिया है क्या भारत डटा हुआ है बड़ा अच्य अर्ज लगता है भाई इनके तो बड़े मिया तो बड़े मिया छोटे मिया सुभान अल्ला हुआ इनके तो राठी ध़क्षभी वैसा ही है ऐसा लगता किसी के पास कुछ है ही नहीं जो मन में आया चले आते हैं टीबी चैनल पे आलतु फालतु की मकमास करने आज के दिन में कौन सा ऐसा जरूरत था प्रेस कॉन्फरेंस करके और अपनी उपलब्धी गिनाने का क्या ये उपलब्धी में लिखा कि हमने इस एक साल के अंदर पूरे देश के अंदर एक बड़ा परदर्शन हुआ था नर्सी के खिलाप, CAA के खिलाप और NPR के खिलाप ये भी क्या आपने घोसना पत्र में क्यों नहीं का कि पूरे देश की जनता रोड पे आ गई थी ये भी बोलना चाहिए ना ये भी बोलना चाहिए था कि आसाम के अंदर 19 लाख आदमी की नागरिक्ता हमने ली थी हमने ये देना चाहिए था ये क्यों नहीं दिया आपने ये क्यों नहीं दिया कि PNB घुटाला हुआ था हमारे सासनकाल में हमने जो घुटाले बाज थे देश के उन सब के लॉन रिन माप कर दिये ये भी घुटाला पत्र में देना चाहिए था ये भी घुटाला पत्र में देना चाहिए था कि हमारे मोदी जी ने दो करोर परतेक साल नौजबानों को रोजगार देने का वादा किया था जो हम विफल हो गए ये भी घोस्रा पत्र में आज देना चाहिए था कि विदेश से हम काला धन सौधिन के अंदर लाएंगे जिसमें हम विफल हो गए ये भी घोस्रा पत्र में देना चाहिए था कि हमारी सरकार बनेगी तो किसानों की आई हम दूननी कर देंगे जिसमें हम विफल हो गए ये भी देना चाहिए था ये सब चीज़े नहीं बोलनी थी ये भी देना चाहिए था कि देश की रेल में हमारी आन बान शान है जिसको हमने बेचने का एक रिकॉर्ड काइम किया है एरपोर्ट को बेचा अपनी उपलद्धी में ये सब भी देना चाहिए L.I.C. को बेचा बैंक को बेचा लाल किले को बेचा एरपोर्ट को बेचा भारत पेट्रोलियम बेचा ये सब उपलबदिया क्यों नहीं देश की जनता को बताते हैं अपने घोसना पत्र के अंदर ये उपलबदिया जरूरी है कि आपके सासनकाल में देश की कौन-कौन सी समपत्ती को आपने प्राइवेट हाथों में दिया है जिस लाल किले से खड़ा होके पंदर अगस्त के दिन मान्मिय परधान मंत्री जी भासन देते है उस लाल किला को गिर्भी रखने का काम आपने किया ये उपलबदिया नहीं बतानी चाहिए ऐसी उपलबदिया बतानी चाहिए कि आपने कौन-कौन से महानकार ये इस समय में किये है आज देश का एक-एक कार खाना बंध है ये उपलबदी नहीं बताओगे ये भी उपलबदी बतानी चाहिए गजब हाल है भाई बिशर्मी का ताज बहन के बैठ गए हो सत्ता में 56 साल कौंगरेस ने सासन किया एक भी चीज को गिर्बी नहीं रखा एक भी चीज को ना भारत पेट्रॉलियम गिर्बी रखा ना एरपॉर्ट गिर्बी रखा ना रेलवे को गिर्बी रखा ना लाल किले को गिर्बी रखा ना बैंक को गिर्बी रखा ना एलाइसी को गिर्बी रखा लेकिन 6 साल के सासन काल में एरपॉर्ट को गिर्बी रखा लाल किले को गिर्बी रखा रेलवे को गिर्बी रखा LIC को गिर्वी रखा और विदेश बैंक का 75,000 करोड रुपया वो भी लिया 48 गुना विदेशी बैंक का भारत के उपर करजा बढ़ा है भारतिय जनता पार्टी ये क्यों नहीं इस घोसना पत्र में दिया है ये भी देना चाहिए ना आखिर डॉलर के मुकाबले रुपया कितना हमारा कमजोर हुआ इस 6 साल के अंदर जो मोदी जी कहते थे अपने सासन काल के अंदर के कॉंग्रेस के टैम में के रुपया एक देश की तागत है रुपया कमजोर मतलब देश कमजोर तो सबसे जादा सतर साल के रिकॉर्ड में सबसे जादा रुपया की कीमत कमजोर हुआ है नरेन मोदी की सरकार में तो देश की साख बढ़ी या घटी ये क्यों नहीं बोले आप ये जेपी नड़्डा जी आपको बोलना चाहिए था क्यों नहीं बोले आपने क्यों नहीं कहा कि हमने जो लॉक्डाउन किया लोग पैदल चल रहे हैं रोड के उपर दर्भंगा की एक लड़की गुरुगराम से पारा सु किलो मीटर हमारे सासन काल में देखो हमने कैसा सासन चलाया कि एक लड़की को अपने बाद को लाने के लिए जाना पड़ा और वो सैंकल से एक हपते में दर्भंगा लोटी ये भी अपने घोसना पत्र में देते ना और देखो उसके नाम से हमने डाग टिकट चलाया है कितना बड़ा तीर मारा है ये देना चाहिए था बेगुल सराय का एक विक्ती बनारस में भूख प्यास से मर गया ये भी देना चाहिए था मुझपर्पुर में पलेट फरम पे एक महिला मर गई भूख प्यास से रेलेवे में ये भी घोसना पत्र में देना चाहिए था क्यों शरम आ रही थी ये सब चीजे देने के लिए बेशरम की तरह लेकर किताब लेकर पहुँच गए कि हमने ये उपलब्दी कराई ये उपलब्दी ये कौन गिनवाएगा ये भी उपलब्दी गिनवानी चाहिए ना देश एक बात याद कर लो आज कहो गए तो इस टाम पेपर पे मार के देदूँगा कि जब मोदी चार साल अभी और है लेकिन इस चार साल में जो भारत देश कंगला होगा या हो गया है वो आने वाले पचास साल में भी भारत समलेगा नहीं खुल के कह रहा हूँ पचास साल में भी नहीं समलेगा क्यूंकि गोवर दिमाग में भरा हो तो देश कभी नहीं चलेगा हिंदू मुसल्मान दिमाग में भरा हो तो देश कभी नहीं चलेगा कभी नहीं चलेगा यही देश नहीं दुनिया की किसी भी मुल्क की बात कर रहा हूँ जिस देश में जिस देश के राजा के दिमाग में नफरत भरी हो वो देश कभी तरक्की नहीं कर सकता है चाहे वो कोई दुनिया का मुल्क हो राजा का काम है पूरे परजा को हर एक जाती धर्म के लोगों को साथ में लेके चलना लेकिन वो नरेंद मोदी में गुन नहीं है गुजरात का दो हजार दो का दंगा डेड़ महिने तक होता रह गया और मोदी जी डेली जस्न मनाते रह गये मैंने उसी दिन मोदी के चाल चलित्र सभी चीज को भाप लिया था यह बेक्ती देश के लिए एक बहुत बड़ा खत्रा और बहुत बड़ा घातक बेक्ती है और आज इसका परमान भी आपको इस देश की जंता को मिल चुका है कि देखो गरी मजदूर भूग प्यास से पैदल चल के मर रहे हैं लेकिन एक भी लब्ज बीस लाख करोड की घोसना करी लेकिन ये नहीं कहा नरेन मोदी जी ने कि जितने भी गरीम मजदूर है वो वहीं पे रहे इस लॉक्डाउन के अंदर उनके खाने पीने का जितना खा सकें वो उसकी बेवस्था हम करेंगे हम करेंगे ये सरकार जदी घोसना कर देती तो आज जो एक लाख साथ हजार आदमी करोणा वाइरस की चपेट में आ चुके हैं ये नहीं आते एक लाख साथ की एक लाख सत्तर हजार हो गया आज ये नहीं होता अगर मोदी जी ने लोगडान करने से पहले एक सब्ता के लिए सारी रेल गाडियों को मुफ्त कर देते और बोलते कि सब आदमी अपने अपने घरों को चले जाईए तो ये करोना वाइरस का फैलाबा और ये 10-15 दिन में लोगडान में ये सब चीजे खतम हो जाती लेकिन नहीं गोबर देश के परधान मंत्री के दिमाग में गोबर है गोबर गोबर भरा हुआ है अमिस्ता के दिमाग में भारतिये जंता पाटी के एक तो ये चीजे समझनी पड़ेगी हम लोग को बड़ा अश्चर्ज लगा मुझे तो लगा कि फील करने आएंगे आज जेपी नडडा जी और प्रधान मंत्री जी लेकिन नहीं अपनी पीट थपाने आगे तो आप समझ लीजिए कैसा आपने प्रधान मंत्री चुना है इतन कि ये उन्होंने कोई जंग जीत ली हो जै हिंड़